Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture Video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 16 Reflection of light. आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का Lecture नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture Video होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दें कि आज जो है हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है Reflection of light, ये हो जाएगा टोटली कंप्लीट। ठीक है, तो आज आखिरी Lecture है, छोटा सा ही चैप्टर तो दो Lecture में खत्म हो जाएगा। तो आज दूसरा Lecture है और कुछ टॉपिक्स छोटे से बचे हुए हैं, उसको हम लोग आज कंप्लीट करा देंगे और उसके ऊपर कुछ एक दो क्वेश्चंस है वो भी आपको करा देंगे, ताकि हमारा जो चैप्टर है टोटली हो जाए कंप्लीट। तो सबसे पहले यहां पे हम लोग बात करेंगे, जो टॉपिक है वो है reflection of the reflected light. ठीक है, reflection of the reflected light बहुत ही यूनिक टॉपिक है, बहुत ही अच्छा टॉपिक है और ये चीज आपको सोचने में मजबूर कर देगा। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे बात करूं कि ये जो आपका मून होता है, ठीक है ना, समझ लो ये मून है हमारा चंद्रमा, ठीक है ना, एक सीनरी आपको बना देता हूं, समझ लो एक पहाड़ है, ऐसा पहाड़ है, ठीक है, ये समझ लो, एक इमेजिन कर लो, बचपन में हम लोग बनाते थे, ये आपका नदी बह रहा है यहाँ से, ठीक है ना, और ये जो मून है ये पूरा ब्लू ब्लू आपका समुंदर, समुंदर नहीं क्या बोलते हैं उसको, नदी का पानी बह रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे ना पानी के अंदर ना रिफ्लेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, समझ लो ये पानी बह रहा है, ठीक है, और ये मून का रिफ्लेक्शन जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो मेरे को एक सवाल है आप लोगों से, जरूर से आप जवाब करोगे, I know, उसका जवाब मैं तो तुरंत दे दूंगा, बट यहाँ पे एक सवाल है। सबसे पहली बात, जैसे कि सन है, सन, ठीक है, एक सन है, तो सन को हम लोग देख पाते हैं डायरेक्टली। क्यों देख पाते हैं सन को? क्योंकि सन के पास खुद का लाइट है, लेकिन मून जो है ना उसके पास खुद का लाइट नहीं होता है। मून जो है वो अपना लाइट नहीं देता। जैसे कि बल्ब आप जलाते हो, लाइट जलाते हो, तो लाइट अपने हमें को, हम लोगों को क्या देता है, रोशनी देता है। वैसे एक मैं आपको पूछना चाहूंगा कि क्या जो मून होता है उसके पास खुद का लाइट होता है क्या? मैं बोलूंगा कि नहीं, ठीक है, मून के पास खुद का लाइट नहीं होता है। मून अपना लाइट लेता है सन से, यानी कि सन का जो लाइट होता है वो मून पे जब रिफ्लेक्ट होता है, कि मून के ऊपर पड़ता है, तब जाके वो हमें दिखाई देता है कि ये वो चमक रहा है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे बात करूं, मैंने आपको बताया था कि कोई भी चीज हम जब देखते हैं वो क्यों देख पाते हैं, क्योंकि उसके ऊपर सन का लाइट, यानी कि कोई भी सोर्स ऑफ लाइट जो है जब उसके ऊपर टकराता है आके, तो हम लोग को वो चीज दिखाई देती है। करेक्ट है, ये चीज आप अग्री करते हो, ये चीज मैंने बहुत बार एक्सप्लेन किया हुआ है। तो उसी प्रकार जो आपका मून जो होता है ना, तो मून जब अंधेरे में हम लोग मून को जब देखते हैं तो हमें मून चमकता हुआ दिखाई देता है, लेकिन वो मून का खुद का लाइट नहीं होता है, वो मून के ऊपर सन, कहीं ना कहीं सन है हमारा, ठीक है ना, डूबा है मतलब खत्म तो नहीं हुआ है ना, लेकिन वो डूबा ही है। तो कहीं ना कहीं सन का जब लाइट हमारे मून के ऊपर पड़ रहा होता है और मून का रिफ्लेक्शन हमें दिखाई दे रहा होता है, इसके लिए हमें मून जो है वो चमकता हुआ दिखाई देता है। अब यहां पे तो रिफ्लेक्शन का भी रिफ्लेक्शन है, यानी कि reflection of the reflected light, यानी कि मून जो है खुद एक रिफ्लेक्शन की वजह से चमक रहा है, लेकिन उसका रिफ्लेक्शन भी हमें पानी में दिख रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि जब मून चमक रहा था तो वो पूरा लाइट जो है पूरे एटमॉस्फेयर में फैला हुआ था, क्योंकि जब आप देखोगे चांदनी रात जिसको बोलते हैं हम लोग, कि जब मून लाइट होता है, फुल मून डे होता है, तो हमें जो है थोड़ा सा कम अंधेरा लगता है, यानी कि मून के वजह से रोशनी होती है, उजाला हो जाता है थोड़ा सा, ठीक है ना। अगर मून बड़ा होता है और एकदम फुल होता है, चमकता है, तो हम लोग को थोड़ा सा कम अंधेरा महसूस होता है, थोड़ा सा लाइट महसूस होता है। तो वो लाइट के वजह से जब ये पानी के ऊपर पड़ेगा, और पानी आपका क्या होता है, एक ऑप्टिकल चीज होता है, जैसे कि मैंने आपको बहुत बार बताया था कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो ऑप्टिकल होती है, यानी कि रिफ्लेक्शन ज्यादा करवाती है, जैसे कि कांच हो गया, वाटर हो गया, इसमें हम लोग का रिफ्लेक्शन दिखता है, या आप एग्री करते होंगे पानी के अंदर भी हमारा रिफ्लेक्शन दिखता है, ठीक है। तो कुछ भी ऐसा चीज जिसमें किसी का भी रिफ्लेक्शन दिखता है तो वो भी किसके वजह से होता है, लाइट के वजह से पॉसिबल होता है। यानी कि सन का लाइट जो होता है, फॉर एग्जांपल ये मेरा सन था, ठीक है, ये मेरा सन था, तो सन का लाइट यहाँ पे पड़ रहा है मून के वजह से, और मून का लाइट जो है ये पड़ रहा है हमारे ऑप्टिकल चीज, यानी कि ऑप्टिकल चीज क्या है मेरा, ये नदी है जिसमें पानी है और जिसके वजह से ये चीज दिखाई दे रहा है। तो अगर हम लोग को एक इंसान यहाँ पे कोई बैठा है और वो इसको देख रहा है अगर, तो उसको ये मून भी दिखाई देगा और उसका रिफ्लेक्शन जो है वो भी दिखाई देगा। क्यों? It is all because of sun. और इसी प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलते हैं, reflection of the reflected light. यानी कि कोई चीज रिफ्लेक्ट होके आ रही है, ये सन का रिफ्लेक्टेड लाइट है ना, यहाँ पे गया, यहाँ से टकराया, यहाँ पे आया, तो इसका क्या हो गया, रिफ्लेक्शन हो गया। तो reflection of the reflected light ये एक ऐसा फिनोमिना है और फिनोमिना है। और इसका देखा जाए तो there are so many things, star भी आप देख सकते हो, स्टार भी हम लोग को रिफ्लेक्शन के वजह से दिखाई देता है। अगर बहुत बड़े बड़े स्टार्स प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में तो आपको वो यहाँ पे रिफ्लेक्शन में भी दिखाई देंगे, ठीक है ना। एकदम अंधेरा जब होता है, लाइट जब रहती है तो हम लोग देख पाते हैं। तो ये जो फिनोमिनन होता है ना कि हम लोग कोई भी चीज का प्रतिबिंब यानी कि रिफ्लेक्शन देख पाते हैं, और वो रिफ्लेक्शन भी रिफ्लेक्शन के वजह से ही आया है, इसी प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं reflection of the reflected light. Clear है दोस्तों? तो बहुत ही यूनिक टॉपिक था, उम्मीद करता हूं कि इसका कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही विचित्र था। एक छोटा सा और एक एग्जांपल है, एक्टिविटी बेस्ड प्रॉपर्टी है एक तरीके से, जिसका नाम है क्लाइडियोस्कोप। तो एक डिवाइस होता है क्लाइडियोस्कोप, ये क्या होता है, कैसे होता है, ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके पहले मुझे ये टॉपिक को रफ करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है क्लाइडियोस्कोप। फिर क्लाइडियोस्कोप के बाद हम लोग को पढ़ना है पेरिस्कोप के बारे में, जो कि बहुत ही मजेदार है, ठीक है। तो काफी मजा आएगा आप लोग को देखने में, पढ़ने में, ठीक है। तो चलो ध्यान से देख लेते हैं। तो जैसे मैंने बोला टॉपिक का नाम है क्लाइडियोस्कोप। क्लाइडियोस्कोप तो ये एक ऐसा डिवाइस, डिवाइस तो नहीं बोल सकते, लेकिन एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम लोग इसको बना सकते हैं, और डिवाइस ही पकड़ लो एक तरीके का। तो क्लाइडियोस्कोप मतलब क्या होता है, अगर आपको इसको बनाना है तो आपको क्या करना है, तीन रेक्टेंगुलर स्ट्रिप्स लेने हैं, ठीक है ना। तीन रेक्टेंगुलर, एक समझ लो ऐसा एक रेक्टेंगल जैसा है, तो तीन ऐसे शेप्स लेने हैं आपको रेक्टेंगल के, जो कि किससे बने रहेंगे, कांच के बने रहेंगे, ग्लास के बने रहेंगे। और इसको इस तरह अरेंज करना है कि वो जो है आपको ट्रायंगल जैसा बन जाए, यानी कि समझ लो ऐसा। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, इस प्रकार से आ, ये लगभग ऐसा रहेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है मैं क्या बनाने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे, मतलब ट्रायंगल शेप में, मतलब कोई भी चीज ट्रायंगल जब बनती है, अगर ये तीन चीज को मैंने इस तरह से अरेंज कर दिया, एक पट्टा ये, एक पट्टा ये और तीसरा पट्टा ये, तो ट्रायंगल शेप दिखेगा। आगे से देखेंगे तो, तो ट्रायंगल शेप में कुछ नजर आएगा, ठीक है। ये थ्री डी में कुछ ऐसा दिखेगा आपका नॉर्मली, ठीक है ना। तो समझ लो इस प्रकार का आपको ये चीज नजर आएगा, ठीक है, इस प्रकार का, ठीक है। तो ये ट्रायंगल शेप में क्या बना दिया ये, तो ये डिवाइस को हम लोग बोलते हैं क्लाइडियोस्कोप। अब करना क्या है, एक साइड को आपको आ, कोई व्हाइट पेपर से कवर कर देना है और इसके अंदर बहुत सारे कांच के टुकड़े डालने हैं, कांच के या फिर कोई भी कलरफुल कागज के टुकड़े डालने हैं और एक साइड से आपको देखना है। यहां से आप क्या करोगे, इसको देख सकते हो। तो जब आप उसको थ्रू देखोगे तो यहाँ पे तीनों साइड क्या है, ये साइड भी कांच है, ये साइड भी कांच है और नीचे भी कांच है, तीनों साइड से कांच पैक है। और बिकॉज यहाँ से आपने अपना एक व्हाइट कलर का पेपर लगा हुआ है तो वो जो सोर्स ऑफ लाइट का डायरेक्शन है उसको भी क्लोज कर दिया है और इसके अंदर आपने रंग बिरंगा कलर का पेपर रखा हुआ या फिर कांच के टुकड़े रखे हुए। तो जब आप उसको देखोगे, ये साइड से जब ओपन जो साइड है उससे जब देखोगे क्लाइडियोस्कोप को, तो आपको बहुत ही अलग अलग डिजाइन बनते हुए दिखाई देंगे। और ये क्लाइडियोस्कोप का काम होता है और ये सबसे ज्यादा यूज किया जाता है for using the decorative walls. Decorative walls जब डिजाइन करते हैं तो हमें डिजाइन की जरूरत होती है, तो वो डिजाइन्स को वहां से लिया जाता है। फिर कपड़े को डिजाइन करने के लिए ये क्लाइडियोस्कोप जो है वो इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहेगा। तो ये आप बना भी सकते हो घर पे अगर आपके पास कांच है तो। आई मीन टू से बहुत कम लोग के पास होगा, लेकिन आप खरीदो मत, ठीक है ना। एक छोटी सी चीज के लिए आप खरीदोगे, खर्चा करोगे तो बहुत मतलब नहीं है, लेकिन आप कंसेप्ट समझ के लो, क्योंकि ये चीज एग्जाम में पूछेगा नहीं, लेकिन कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए कि क्लाइडोस्कोप मतलब होता क्या है। तो क्लाइडोस्कोप इज नथिंग बट तीन तीन ग्लास के रेक्टेंगल शेप के बने हुए एक ट्रायंगल जैसा शेप होता है लंबा, उसके अंदर जब हम लोग देखेंगे तो वो क्या होता है, तीनों साइड के रिफ्लेक्शन हमें मिलते हैं। ये साइड का भी रिफ्लेक्शन मिलता है, ये साइड का भी और ये साइड का भी, तीनों साइड से रिफ्लेक्शन हमें आता है, क्योंकि कांच है ना तो रिफ्लेक्ट तो करेगा ही, ऑब्वियसली ऑप्टिकल सरफेस रिफ्लेक्ट करता है, ये मैंने बहुत बार बताया हुआ है। तो जब वो रिफ्लेक्ट करेगा तो उसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के हमें इमेजेस दिखेंगे। जैसे कि आपने वो स्केल का एक्सपेरिमेंट किया होगा कि स्केल ले लो और उसको कोई भी लाइट के सामने देखो तो उसमें कैसे अलग अलग कलर्स दिखाई देते हैं। तो सेम इसी प्रकार है, लेकिन ये थोड़ा अलग है उससे। यहाँ पे तीन तीन रिफ्लेक्शन सरफेस है, दैट्स वाई ये चीज हम लोग को थोड़ा सा अलग बनता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ पे इनन्यूमरेबल नंबर ऑफ इमेजेस, यानी कि बहुत सारे इमेजेस, एक ही चीज के बहुत सारे इमेजेस आपको दिखाई देंगे अलग अलग शेप में, अलग अलग डिजाइन में। एक ही रखा है आपने उसके अंदर कांच का टुकड़ा या फिर पेपर का टुकड़ा, तो भी आपको अलग अलग कलर और अलग अलग शेप्स में आपको बहुत सारे इमेज बनते हुए दिखाएंगे। और ये जो स्पेशलिटी होती है ना क्लाइडियोस्कोप की, ये क्या होता है, ये अपने डिजाइन्स को रिपीट नहीं करते बार बार, ये अलग अलग तरीके से इमेजेस फॉर्म करते हैं। हमेशा आप देखोगे, जब भी आप नए तरीके से देखोगे, नया डायरेक्शन में रखोगे, यहाँ पे रखोगे, यहाँ पे रखोगे, तो हर बार उसका जो शेप बनेगा, हर बार जो डिजाइन बनेगा वो क्या करेगा, अलग अलग रहेगा। तो every time the design will be different and this is called as the kaleidoscope. Clear है? तो एक छोटा सा टॉपिक था एक्सपेरिमेंट वाला क्लाइडियोस्कोप, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और ऐसे ही मिलता जुलता एक टॉपिक है जिसका नाम है पेरिस्कोप। और ये पेरिस्कोप तो शायद आपने देखा भी होगा कोई मूवी में, क्लाइडियोस्कोप तो चलो बहुत रेयर था, ये आपने शायद नहीं देखा होगा। लेकिन अगर मैं एक और टॉपिक बताऊं जिसका नाम है दोस्तों पेरिस्कोप। तो पेरिस्कोप का मतलब क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूं, ठीक है ना। तो पेरिस्कोप की अगर मैं बात करूं, ध्यान से देखो पेरिस्कोप का मतलब समझ लो। आ, यहाँ पे मैं पहले डायग्राम बना देता हूँ आपके लिए। डायग्राम अगर आपको समझ में आ जाएगा तो आपको पूरा का पूरा पेरिस्कोप जो है वो समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। मैं पहले डायग्राम बना देता हूँ, ठीक है, ओके।
इस प्रकार का डायग्राम है, आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा सा अलग तरीके का एक तरीके से आप बोल सकते हो डायग्राम है इसका, ठीक है। ये मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक बार मैं आपको बना के दिखा दूँ फिर आपको मैं समझाऊंगा, ठीक है ना। ओके, तो ध्यान से देखिएगा, हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। ओके, दिस पार्ट एंड समझ लो ये वाला पार्ट, ठीक है, यहाँ से क्रॉस सेक्शन यहाँ पे आया है, ठीक है, ओके, ये वाला पार्ट है, ओके, और ये वाला जो है यहाँ से टिल्टेड है, ठीक है, यहाँ से इस प्रकार टिल्टेड है, ठीक है, ओके, ये आपका हो गया मिरर पहला वाला, ये आपका हो गया मिरर दूसरा वाला। और इसमें कुछ एंगल्स भी होते हैं, अगर मैं बात करूं एक पर्टिकुलर एंगल होता है कि ये जो एंगल आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है ना, ये जो एंगल होता है वो 45 डिग्री का एंगल होता है। तो सेम इसी प्रकार ये जो एंगल होगा आपका वो कितना हो जाएगा, 45 डिग्री का होगा, ठीक है। और यहाँ पे एक तरीके से लाइट रे होती है, ठीक है ना, यहाँ पे एक, एक क्या होती है, लाइट रे होती है, ठीक है, ये क्या होता है, लाइट लाइट रे होती है। तो होता क्या है, ये देखो डिवाइस है, मैं आपको डायग्राम मैंने बना के दिखा दिया है, ये बहुत ही मजेदार चीज़ है, इसको बोलते हैं हम लोग पेरिस्कोप। ये एक मिरर होता है, यहाँ पे एक कांच, ये एक मिरर होता है और यहाँ से कोई देखने वाला होता है, समझ लो। तो ये देखो ये कहाँ यूज होता है, मैं आपको प्रैक्टिकल चीज बताता हूँ। आपने सबमरीन देखी है दोस्तों, सबमरीन एक मूवी भी बनी है गाजी अटैक इसके ऊपर। तो देखो एक अगर मुझे समुद्र के ऊपर क्या चल रहा है, क्योंकि हम पानी में रहते हैं, सबमरीन का मतलब क्या होता है, एक शिप होता है छोटा सा, छोटा सा मतलब बड़े भी होते हैं, लेकिन उसके अंदर हमें रहना होता है और पानी में आसपास क्या हो रहा है वो हमें दिखाई नहीं देगा, ठीक है ना। तो अगर मुझे देखना है कि पानी के ऊपर क्या हो रहा है, तो ये पाइप जैसा चीज जो होता है वो बाहर निकलता है, ऐसा बाहर निकल जाता है, पाइप जैसा चीज ऐसा रहता है, और उसको हम लोग ऐसे देखते हैं। तो हम लोग देख रहे हैं नीचे की तरफ, लेकिन फिर भी वो हमें ऊपर का चीज दिखाता है। तो ऐसा क्या हुआ, तो नॉर्मली जब हम लोग देख रहे हैं तो हम देखेंगे यहाँ पे ये कांच में जाके मिरर में जाके रिफ्लेक्ट हो जाएगा, रिफ्लेक्ट 45 डिग्री पे है तो यहाँ से बन जाएगा स्ट्रेट, और ये लाइट जो रे है ये आप इसको क्या करेगा, एम्पलीफाई करेगा, बूस्ट करेगा, यानी कि ये जो लाइट जो reflected reflected ray of light आ रहा था वो और बूस्ट हो जाएगा, मतलब और इंटेंस हो जाएगा, और यहाँ पे जाके वो इधर टकराएगा, इधर पे अगेन 45 डिग्री का मिरर डाला हुआ है तो इसके लिए वो इधर टकराएगा। तो इधर जो भी चीज रहेगा, फॉर एग्जाम्पल इधर मैंने रखा हुआ है एप्पल, ठीक है ना, यहाँ पे मैंने रखा हुआ है एक एप्पल रखा हुआ है अगर, तो यहां से मैं देख रहा हूं दोस्तों, ठीक है ना, यहां से मैं अगर देख रहा हूं तो भी मुझे वो चीज एप्पल यहां पे दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि कोई भी चीज देखने के लिए आपको एकदम स्ट्रेट पाइप देखना पड़ता है ना। अगर ये पूरा स्ट्रेट है यहां से तो आप यहां पे देखोगे, अगर यहां पे आप देख पा रहे हो, ठीक है, तो यहां पे अगर मैंने एप्पल रखा हुआ है तो ये आपको दिखाई देगा, क्योंकि ये पाइप जो है स्ट्रेट होना चाहिए, लेकिन ये पाइप तो मुड़ा हुआ है, यहां से इधर मुड़ा है, इधर से इधर मुड़ा, इधर से इधर मुड़ा, तो भी आपको वो चीज दिख रहा है। क्यों दिख रहा है? क्योंकि यही तो फंडा है पेरिस्कोप का कि अगर आपने यहाँ पे एक ऐसा मिरर डाला हुआ है जो 45 डिग्री पे है, तो जब हम लोग इसको देखेंगे तो जब लाइट जो है यहां से पास हो रहा होगा तो वो यहां पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा 45 डिग्री एंगल पे। जैसे मैंने आपको बताया था इंसिडेंट रे ऑफ लाइट और, और रिफ्लेक्टेड रे ऑफ लाइट कैसा होता है, सेम होता है।
तो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुआ 45 डिग्री पे रिफ्लेक्ट हो गया तो सीधा चले जाएगा, यहाँ पे टकराएगा, यहाँ पे भी 45 डिग्री पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा तो यहाँ चले जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे जो भी इमेज रहेगा वो डायरेक्टली हमें यहाँ पे दिखाई देगा, क्योंकि कांच जो है रिफ्लेक्शन जो है मिरर का वो हमें वो चीज दिखा रहा होगा। तो ये चीज सबमरीन्स में यूज होता है जब हम लोग खतरे में होते हैं या फिर कुछ ऐसा माहौल होता है कि जब हम लोग पानी के अंदर है और हमें देखना कि पानी के ऊपर क्या हो रहा है, तो वो चीज बाहर आ जाता है और हम लोग अंदर ही बैठे बैठे वो चीज को देख पाते हैं। और ये चीज आप जरूर से देखे होंगे, मूवी अगर आपने देखा होगा तो वो आपको समझ में आएगा। एंड यही जो चीज होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, पेरिस्कोप बोलते हैं। तो क्लाइडियोस्कोप और पेरिस्कोप ये बहुत ज्यादा यूज होता है ऐसे ही चीजों में, और खासकर सबमरीन में जैसे मैंने बोला कि इसका इस्तेमाल होता है, जो कि बहुत ज्यादा हमें हेल्प करता है एक तरीके से अपने एक तरीके से सेफ्टी पर्पस के लिए, और हमारे आर्मी और डिफेंस सेक्टर में इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। और यही Reflection of light का एक सबसे बड़ा सोर्स माना जाता है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। ये आप घर पे भी बना सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको मिरर चाहिए और 45 डिग्री पे इसको प्लॉट करना बोथ द साइड पे, तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो हम लोग बना सकते हैं लेकिन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट फिर भी यहाँ पे हम पूरी कोशिश करेंगे, अगर ये चीज़ परफॉर्म हम कर पाए फ्यूचर में एक्सपेरिमेंट के थ्रू तो आपको जरूर से बना के दिखाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया। अब ये तो हो गया हमारा जितना भी थियोरेटिकल टॉपिक्स था ये चैप्टर के अंदर, ये खत्म हो गया। अब दो यहाँ पे छोटा छोटा न्यूमेरिकल्स है वो मैं आपको कराना चाहता हूं ताकि आप लोग को न्यूमेरिकल्स भी समझ में आए। इनकेस अगर आपको कोई न्यूमेरिकल पूछता है तो आप उसका आंसर कर पाओगे, ठीक है दोस्तों। तो ये तो हमारा कंसेप्ट का जितनी भी चीजें थी हमने बता दी। अब छोटे से दो न्यूमेरिकल है उसको भी कंप्लीट करा देते हैं, फिर आज का जो लेक्चर है उसको हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको मैं रफ कर देता हूं, ओके। तो ध्यान से देखिएगा, हर एक चीज आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा, ओके। तो let's write down the first numerical here, ठीक है। न्यूमेरिकल्स हेडिंग डाल देता हूं, ठीक है। न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले यहाँ पे कौन सा न्यूमेरिकल है वो देखते हैं हम लोग, ओके। एक मिनट, यस, ओके। तो पहला न्यूमेरिकल ये है हम लोग के लिए, अगर मैं बात करूं इसके क्वेश्चन की, कि अगर हमारा रिफ्लेक्टेड रे जो है, रिफ्लेक्टेड रे जो दिया हुआ है यहाँ पे, वो दिया है हम लोग को 60 डिग्री, यानी कि एंगल जो आर होता है ना रिफ्लेक्टेड रे के लिए हम लोग क्या लिखते हैं दोस्तों, आर लिखते हैं, जो कि मैंने पहले लेक्चर में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो एंगल आर दिया हुआ है 60 डिग्री का, मतलब एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 60 डिग्री दिया हुआ है, और हमें बोला है कि what angle must be the incident ray with the normal, यानी कि आपको बताना है कि एंगल आई कितना होगा, बताओ एंगल आई जो है वो कितना होगा बताओ, यहां पे आपको बताना है। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, आपने एक चीज पढ़ा है कि कभी भी कोई भी रे ऑफ लाइट, समझ लो यहाँ पे एक मेरा नॉर्मल था, ये मेरा नॉर्मल वाला लाइन है, तो अगर कोई भी आ, मतलब एक तरीके से नॉर्मल नहीं बोलो, एक, एक कोई सरफेस है, कोई सरफेस है और कोई भी इंसिडेंट रे ऑफ लाइट आ रही है, तो यहां से टकराने के बाद वो क्या हो जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, समझ लो। तो ये मेरा आई था, ये मेरा आई था, ये मेरा आर था। अब एक नॉर्मल अगर मैं बना दूं यहां से, नॉर्मल स्ट्रेट लाइन होता है, नॉर्मल का मतलब स्ट्रेट लाइन होता है, तो मेरा उसने बोला कि जो रिफ्लेक्शन जो रे ऑफ एंगल बन रहा था वो 60 डिग्री का बन रहा था, यानी कि ये जो एंगल था जिसको हम लोग बोलेंगे आर, ठीक है। तो एंगल आर जो था ये कितना था, एंगल आर मेरा कितना बन रहा है 60 डिग्री का, जो कि आर है आपका, ठीक है ना, एंगल आर जो है 60 डिग्री बन रहा है। तो ये भी कितना होगा, आई जो होगा वो भी कितना होगा, 60 डिग्री होगा, क्योंकि हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ा है अकॉर्डिंग टू द, क्या बोलेंगे हम लोग, according to the law of reflection, जो हमने पढ़ा हुआ है already, according to the law of reflection angle I जो होता है, सॉरी एंगल आई जो होता है वो इक्वल होता है एंगल आर से। तो देयरफॉर एंगल आई जो होगा वो भी हो जाएगा 60 डिग्री, क्योंकि एंगल आर क्या है 60 डिग्री है। तो डायरेक्टली आंसर आ गया। और लास्ट में आप स्टेटमेंट लिख सकते हो कि जो मेरा the incident angle of reflection, incident angle जो था will be equal to 60 degree. आ गया खत्म आंसर। कितना छोटा था, विद इन दो सेकंड। ये लिख-, ये एक्सप्लेन करने में मुझे इतना टाइम लगा, लेकिन आपको इसका आंसर लिखने में ज्यादा से ज्यादा पांच से दस सेकंड लगेंगे और आपको एक या दो मार्क्स का ये न्यूमेरिकल अगर पूछेगा एग्जाम में तो आप उसको इजीली सॉल्व करके आ सकते हो। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज भी आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। ये पहला हो गया, एक और छोटा सा न्यूमेरिकल है, दूसरा न्यूमेरिकल वो मैं आपको करा दूंगा, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप कर दूंगा और बचे हुए और एक दो न्यूमेरिकल है वो मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूं ताकि आप प्रैक्टिस कर पाओ, ठीक है। तो एक और चलो सेकंड वाला भी करा देता हूं आप लोग को, ठीक है, फिर देखते हैं हम लोग आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे। ध्यान से देखना दोस्तों, बहुत ही मजेदार चीज है ये चीज और आपको हर एक चीज क्लियर हो जाएगा। ओके, सेकंड न्यूमेरिकल, ठीक है, हेडिंग डाल दिया सेकंड न्यूमेरिकल। क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है उसको पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो सेकंड न्यूमेरिकल इस प्रकार है कि अगर एंगल जो होता है ना इंसिडेंट रे का और रिफ्लेक्टेड रे का, वो कितना दिया हुआ है यहाँ पे 90 डिग्री, यानी कि इन शॉर्ट बोला है कि समझ लो मेरा एक यहाँ पे आ, कोई सरफेस होगा, यहाँ पे कोई सरफेस है, मेरा एंगल आ रहा है इंसिडेंट वाला और रिफ्लेक्टेड वाला, तो ये क्या होता है हमारा आई होता है, ठीक है, ये क्या होता है आर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बीच में क्या होता है नॉर्मल होता है, नॉर्मल एन, ठीक है। अब इसमें एक चीज क्या बोला है कि जो एंगल होता है ना इंसिडेंट रे का और रिफ्लेक्टेड रे का, यानी कि ये इंसिडेंट रे का और रिफ्लेक्टेड रे का, ये पूरे के पूरा एंगल जो है उन्होंने दे के रखा हुआ है, जो कि उन्होंने बोला है कि 90 डिग्री है, यानी कि पूरा एंगल 90 डिग्री है। तो इन शॉर्ट क्या दिया हुआ है कि एंगल आई और एंगल आर ये दोनों को प्लस करके कितना आ रहा है 90 डिग्री, ये चीज हमें दिया हुआ है। क्या बोल दिया है कि इंसिडेंट लाइन और रिफ्लेक्टेड लाइन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, यानी कि आई का ये आई होता है आपका एंगल आई और ये होता है एंगल आर, तो एंगल आई और एंगल आर दोनों को प्लस करके 90 डिग्री इतना हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। और ये पूछा है what are the values of the angle of incident and angle of reflection, यानी कि हमें निकालना है दोस्तों कि एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना होता है, यानी कि एंगल आई मुझे निकालना है क्वेश्चन मार्क, एंगल आर मुझे निकालना है क्वेश्चन मार्क। बहुत सिंपल है, वी नो दैट, हम लोग को एक चीज पता है, क्या पता है, according to the law of reflection, जो हमारा लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है उसके अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो एंगल आई जो होता है वो इक्वल होता है एंगल आर से। तो एंगल आई की जगह पे मैं एंगल आर लिख सकता हूं या फिर एंगल आर की जगह पे एंगल आई लिख सकता हूं, कुछ भी लिख सकता हूं। तो मैं ये इक्वेशन नंबर वन मान के चलता हूं, इसको मैं बोलूंगा पुट इन इक्वेशन नंबर वन, मैंने वन में डाल दिया कोई भी वैल्यू, तो आई की जगह पे मैं लिखता हूं एंगल आर, तो एंगल आई की जगह पे लिख दिया मैंने एंगल आर, और यहाँ पे तो एंगल आर ऑलरेडी दिया हुआ है, इज इक्वल टू नाइनटी हो जाएगा। तो two angle R angle R कितना हो जाएगा, two times angle R, two multiply by angle R हो गया, इज इक्वल टू नाइनटी डिग्री। तो एंगल आर कितना हो जाएगा 90 डिवाइड बाय टू दैट, ठीक है, 90 डिवाइड बाय टू ये कितना हो जाएगा Angle R is equal to ninety by two कितना होता है, नाइंटी बाई टू इज forty five, तो एंगल आर कितना हो गया, 45 डिग्री आ गया। तो एंगल आर 45 डिग्री आ गया, तो एंगल आई और एंगल आर सेम ही होता है, यानी कि देयरफॉर एंगल आई भी जो होगा वो 45 डिग्री। और ऑब्वियसली ये चीज होना ही है ना, क्योंकि जितना भी एंगल आई रहेगा उतना ही एंगल आर रहेगा। तो एंगल आर आपने 45 डिग्री निकाल लिया तो एंगल आई भी कितना हो जाएगा, 45 डिग्री डायरेक्टली। तो ये चीज हमने कितना आसानी से सॉल्व कर दिया, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई हार्ड चीज नहीं है, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक था एंड बहुत ही सिंपल सा न्यूमेरिकल भी था। और ऐसे ही आपको न्यूमेरिकल्स एक या दो मार्क्स के लिए पूछते हैं, कोई एक चीज दिया रहेगा, आई दिया रहेगा तो आर निकालने बोलेगा, आर दिया रहेगा तो आई निकालने बोलेगा, या तो दोनों ही कंबाइन करके दिया रहेगा इस प्रकार से, और इसमें बोलेगा कि दोनों ही निकाल के दिखाओ, तो आप निकाल सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये न्यूमेरिकल आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा। बहुत ही छोटा सा अच्छा सा न्यूमेरिकल था एंड इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है ये होता है टोटली कंप्लीट। और इसके बाद के कुछ न्यूमेरिकल्स है, एक या दो न्यूमेरिकल बचे हैं, ये मैं आप लोग के लिए होमवर्क दे रहा हूं ताकि आप लोग भी प्रैक्टिस करो और अच्छे से अच्छा प्रैक्टिस करोगे तो अच्छे से अच्छा मार्क्स भी आप स्कोर कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही और इसी के साथ चैप्टर भी खत्म होता है हमारा, जिसका नाम है Reflection of light, जिसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज पढ़ लिया, हर एक चीज कवर कर लिया। एंड जल्द मिलेंगे आपके सामने एक और नए Lecture Video में, जिसमें हम लोग आपके लिए एक और ऐसे ही बेहतरीन नया चैप्टर की शुरुआत करेंगे और उसको भी पूरी कोशिश करेंगे जल्द से जल्द खत्म करने की। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है एंड ये चैप्टर जो टोटली कंप्लीट हुआ है उसमें हर एक चीज जो हमने प्रॉपरली एक्सप्लेन किया है, कंसेप्चुअल नॉलेज दिया है, आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर दो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.